यूरो फुटबॉल चैंपियनशिप का आज दूसरा दिन है। आज तीन मुकाबले खेले जाएंगे। पहला मुकाबला भारतीय समय अनुसार साढ़े छह बजे शुरू होगा। यह मुकाबला स्विट्जरलैंड और हंगरी के बीच में खेला जाएगा। तो वहीं दूसरा मुकाबला स्पेन और क्रोएशिया के बीच में रात साढ़े नौ बजे शुरू होगा। वहीं तीसरा मुकाबला Italy vs Albania में रात साढ़े बारह बजे खेला जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं हंगरी और स्विट्जरलैंड के मुकाबले की। हंगरी के सामने शनिवार को ग्रुप ए के मुकाबले में स्विट्जरलैंड की चुनौती होगी। स्विट्जरलैंड जीत के साथ शुरुआत कर लगातार तीसरी बार नॉकआउट चरण में पहुंचने की दावेदारी पेश करना चाहेगा। हालांकि हंगरी भी विगत दो वर्षों से शानदार फॉर्म में है। युवा स्पेन की होगी अनुभवी क्रोएशिया से टक्कर। स्पेन की युवा टीम के सामने ग्रुप बी के अन्य मैच में अनुभवी क्रोएशिया की टीम की चुनौती होगी। बर्लिन के ओलंपिक स्टेडियम में दोनों टीमें शनिवार को भिड़ेंगी। यहां टूर्नामेंट का फाइनल मैच भी खेला जाएगा। विगत यूरो चैंपियनशिप में स्पेन ने क्रोएशिया को अंतिम 16 के मैच में हराकर बाहर का रास्ता दिखाया था। पिछले वर्ष यूएफा नेशंस लीग के फाइनल में भी स्पेन ने क्रोएशिया को पेनल्टी शूटआउट में हरा दिया था। पांचवीं बार eurocup में खेल रहे दिग्गज लुका मोड्रिक इस बार स्पेन से हिसाब चुकता करना चाहेंगे। तो वहीं तीसरा मुकाबला Italy vs Albania के बीच में खेला जाएगा। यूरो फुटबॉल चैंपियनशिप 2020 की चैंपियन इटली शनिवार को अल्बानिया के विरुद्ध अपने अभियान की शुरुआत करेगी। टीम हालांकि गत चैंपियन होने के बावजूद टूर्नामेंट में प्रबल दावेदार के रूप में नहीं उतरेगी। डोनारुमा की अगुवाई में उतरने वाली गत विजेता टीम विगत तीन वर्षों में संघर्ष कर रही है। टीम 2022 विश्व कप में भी क्वालिफाई करने से चूक गई थी। वहीं इस मैच की बात करें तो अल्बानिया के विरुद्ध उनके दावेदारी मजबूत होगी। टीम के लिए अच्छी खबर यह है कि डेविड फ्रेंडेंसी चोट से वापसी करेंगे। इनके अलावा निकोलो बरेला और निकोलो फिगियोलो भी अभ्यास कर रहे हैं, वह भी वापसी कर सकते हैं। वहीं अल्बानिया केवल दूसरी बार यूरो खेल रहा है। इससे पूर्व 2016 में उसने यूरो खेला था, परंतु तब उनकी टीम ग्रुप चरण से ही बाहर हो गई थी। टीम के लिए अच्छी खबर यह है कि इस मैच में उन्हें कोई चोट से नहीं जूझना पड़ रहा। अल्बानिया टीम के 10 खिलाड़ी इटली के शीर्ष दो लीग में खेलते हैं, इसका उन्हें लाभ अवश्य मिलेगा।